नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत Kuchaman online classes YouTube channel पर। और साथियों, कल हमने हिंदी का पहला टॉपिक है जिसके क्वेश्चन देखे थे, राजस्थान की REET, CTET, CT, SI, पटवार, LDC और फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड। जो भी ये क्वेश्चन मैं लेकर आ रहा हूं, ये इन भर्तियों में आए हुए क्वेश्चन है। पिछली बार या उससे पहले जो ये भर्तियां हुई है और उनके अंदर जो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो ही आपको मैं सोल्व करवा रहा हूं। तो आशा यही रखूंगा जो आज इस क्लास पे आ रहे हैं, एक बार वीडियोज में जाकर क्लास वन हिंदी व्याकरण की है उसको भी अटेंड कर लें, और बाकी प्रतिदिन ये क्लासें आती रहेगी, इनको अटेंड करते रहे, क्योंकि इनमें से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, चाहे REET में, चाहे CET में, चाहे SI में, चाहे पटवार में, चाहे LDC में, चाहे CTET में, चाहे फर्स्ट ग्रेड हो या सेकंड ग्रेड हो। तो सबसे पहले एक बार सभी साथी मिलकर वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पहले आज हम कारक टॉपिक के क्वेश्चन लेकर आए हैं। अब कारक टॉपिक है, उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनको हल करना है, तो एक आसान ट्रिक है वो आपको दिमाग में लेनी होगी। तो अब तक जिस भी साथी ने वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, थोड़ा समझने का प्रयास यहां पर आपको करना होगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और आसानी से हम समझ भी सकते हैं। देखिए क्वेश्चन को सर इधर क्यों ले आए, अब क्यों ले आए उसका कारण यहां पर रहेगा आपका। इसका कारण क्या है वो देखना। मैं यहां पर कुछ चीजें लिखूंगा जो आपको देखनी है दोस्तों। फल को खूब पका होना चाहिए, वाक्य में अशुद्धि क्या है वो आपको यहां पर छांटनी है। समझ गए? तो बताइए, फल को खूब पका होना चाहिए किस प्रकार की अशुद्धि है वो आपको बताना है। और बता दूं, REET में आया हुआ क्वेश्चन है ये, REET 2018 में आया हुआ क्वेश्चन। अब देखिए, कारक और चिन्ह, ये दो चीजें आपको दिमाग में सेट करनी है। देखिए, कर्ता ने, कर्ता ने, कर्ता का क्या हो गया, ने। कर्ता के बाद दूसरा जो हमारा कारक आता है वो आता है क्रम। कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को। तीसरा आता है करण, करण से। अब ये जो से लगेगा वो कहां लगेगा, सहायता के अर्थ में। किसके? सहायता के अर्थ में, सहायता या के द्वारा के अर्थ में लगेगा। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए। अगला कारक आता है संप्रदान, और संप्रदान का चिन्ह होता है के लिए।
के लिए, के लिए बहुत जगह को भी लगता है, के वास्ते भी लगता है, के वास्ते। अगले कारक की ओर जब हम बढ़ते हैं तो कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से, अपादान और अपादान से, से का अर्थ होगा अलग होने में, जैसे पेड़ से पत्ता गिरा, समझ गए, तो पेड़ में अपादान कारक होगा। अगला हमारा आएगा संबंध। कौन सा कारक आएगा? संबंध कारक। ये चीज देख लेना, 45 क्वेश्चन मात्र चंद सेकंडों में आपके हो जाएंगे। का, के, की होता है या नहीं होता? इसके अलावा रा, रे, री, समझ गए। संबंध के बाद हम आगे बढ़ते हैं तो हमारा आता है अधिकरण कारक। कौन सा आता है? अधिकरण कारक। अधिकरण कारक का चिन्ह क्या होता है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज है में, पे, पर, अधिकरण। और बचा क्या? संबोधन। संबोधन यानी कि इस प्रकार का चिन्ह लगा हुआ होता है, हे, अरे, ओ, समझ गए। ये कारक है और इन्हीं के आधार पर इससे आज के क्वेश्चनों को हमें हल करना है, क्वेश्चनों को हमें समझना है दोस्तों। फल को खूब पका हुआ होना चाहिए, तो यहां पर सीधी सी बात है, वचन संबंधी नहीं है, पदक्रम संबंधी नहीं, नहीं है, लेकिन कारक संबंधी अशुद्धि है वो दिखाई दे रही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, इस वाक्य में कर्म कारक है, कर्ता ने कर्म को, तो को का प्रयोग जहां पर हो। पहला, छात्र छत पर बैठे हैं, लड़का पत्थर फेंकता है। एक कर्म की सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कर्म की, कि कर्म के अंदर जब भूतकाल होता है ना तो को लगेगा, बाकी वर्तमान और भविष्य है ना इसके अंदर को नहीं लगेगा। तो लड़का पत्थर, पत्थर क्या है यहां पर? कर्म। लड़का पत्थर को फेंकता है, ये लिख सकते हैं हम। तो लड़का पत्थर फेंकता है, यहां पर कर्म कारक काम कर रहा है और ऐसा ही एग्जाम में आया हुआ है। अगला क्वेश्चन, इस वाक्य में करण कारक परसर्ग का प्रयोग किया गया है। देखिए, और यह भी आपका SI एग्जाम 2018 का क्वेश्चन है, किस भर्ती में आया हुआ है वो आपको बताऊंगा।
का करण, कर्ता ने कर्म को करण से, तो देखिए बालक पुस्तक पढ़ रहा है, सोवन जयपुर गया है, किसान दिन रात मेहनत करता है, हम नाक से, ये रहा करण कारक, कर्ता ने कर्म को करण से। अगला क्वेश्चन देखिए, ईश्वर ने सुनने को दो कान दिए हैं, इसमें सुनने को वाक्यांश में कौन सा कारक है? सुनने के अर्थ में यहां पर कौन सा कारक है वो प्रयोग में आ रहा है। अभी जो क्वेश्चन देख रहे हैं ये भी आपके SI 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है। और सुनने को कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए या को, देखा था नहीं देखा तो वापस देख लो एक बार। देखो यहां पे के लिए, को, के वास्ते, समझे आप यहां पे तो के लिए, सुनने के लिए कान दिए, सुनने को कान दिए, के लिए का अर्थ निकल रहा है यहाँ पे। तो यहां पर आपका जो वाक्य है, वाक्य है उसके अंदर कौन सा हो गया, संप्रदान कारक हो गया दोस्तों। नेक्स्ट है, किस वाक्य में कर्म कारक नहीं है? जिसमें कर्म कारक नहीं है वो बताना है। SI एग्जाम 2018 का ये क्वेश्चन है, बताइए दोस्तों, इंपॉर्टेंट। पहला देखिए, बालक रोते रोते सो गया, गवाला गाय दूता है, मां बच्चे को सुलाती है, राजा ने ब्राह्मण को बुलाया। बालक है रोते रोते सो गया, पहले में कर्म नहीं है, समझ गए। गवाला गाय को दूता है, है? मां बच्चे को, राजा ने ब्राह्मण को सुलाती है, बुलाया। यहां पर देखिए गवाला गाय को दूता लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, इनमें से किस वाक्यांश में कर्म कारक है? देखिए जो ये क्वेश्चन है ये आपके असिस्टेंट जेलर एग्जाम में आया हुआ है। असिस्टेंट जेलर एग्जाम 2016 का क्वेश्चन है। सड़क पर बहुत से लोग उत्सुकता के साथ तमाशा देख रहे हैं, पूछा क्या है कर्म कारक। देखिए सड़क पर बहुत से लोग उत्सुकता के साथ तमाशा देख रहे हैं, तमाशा को देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन, किस वाक्यांश में अधिकरण कारक है? बाग में कुछ लोग धीरे धीरे टहल रहे हैं। में पेपर, में पेपर, असिस्टेंट जेलर का क्वेश्चन है, अधिकरण कारक पूछा है। बाग में, तो अधिकरण कारक में आपको में, पे, पर यह दिखाई देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाक्य में वाक्यांश में अपादान कारक है? कर्ता ने कर्म को करण से अपादान के लिए, यही होगा, बताओ।
कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में। चोरी करने के कारण उसने नौकरी को घर से, नौकर को घर से निकाल दिया। घर से, जगह बतानी है कहां से निकाला है, कहां से अलग हुआ है, घर से अलग हुआ है। असिस्टेंट जेलर में आया हुआ क्वेश्चन है, ऑप्शन चार सही रहेगा। इस वाक्यांश में संप्रदान कारक है, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो देखो के लिए का अर्थ कहां पर मिल रहा है, वहीं पर होगा। और ये रहा इस कर्पा के लिए, ये रहा आपका संप्रदान कारक। नेक्स्ट है, इस वाक्यांश में संबंध कारक है। संबंध कारक कहां पर है वो बताना है, का के की नाने नी रारे री कहां पर है। देखो पढ़ो और उत्तर बता दो। 2015 REET का क्वेश्चन है ये, बताओ जल्दी से। तो ये रहा देखिए, राम की संबंध का के की लगता है, राम की एक पुस्तक, संबंध पुस्तक के साथ। इनमें से कौन सा शब्द कारक प्रसंग के साथ प्रयुक्त होने पर ही बहुवचन में रूप बदलता है? बालक, पुस्तक, दीवार या दाल। कारक के साथ लगने पर ही बहुवचन में रूप बदलता है, कौन सा है? REET 2015 का क्वेश्चन है और बालक है। क्वेश्चन नंबर 12 है, जब बच्चे को प्रकृति से दूर रखा जाता है, यहां पर देखिए बच्चे को, बच्चे को जो है ये रेखांकित है और इसमें कौन सा कारक है? कर्ता ने कर्म को, क्या कर्म यहां पर दिया हुआ है? दिया हुआ क्या? दिया हुआ है। कब, किस भर्ती में आया हुआ है? CET में आया हुआ है। कर्म कारक है, ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट है, राम कलम से लिखता है, इस वाक्य में कर्ता के अतिरिक्त और कौन सा वाक्य है? राम कलम से लिखता है, इसमें राम तो हो गया, कलम से यानी कि करण, कर्ता ने कर्म को करण से, तो ये रहा करण कारक यहां पर होगा। नेक्स्ट है, इस क्रम में अधिकरण कारक का उदाहरण नहीं है। मेपे पर किसमें नहीं है? छत पर मेपे पर आ गया, पिताजी कार्यालय में आ गया, अलमारी में आ गया, ये सुधीर का पेड़ है, तो यहाँ पे संबंध है, यहाँ पर संबंध है आपका, समझ गए। अब मत बोलना किसमें आया हुआ है, एक तो पटवारी भर्ती में आया हुआ ये क्वेश्चन है, समझे आप। पटवारी के अलावा बीएड जो इंट्रेंस एग्जाम होता है उसमें आया हुआ है, उसके अलावा CET में आया हुआ है, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कारक के कितने भेद होते हैं? पटवार सेकंड ग्रेड टीचर एग्जाम 2012, 2012 ही third grade exam, UP TET exam, इन भर्तियों में आया हुआ है। आठ प्रकार होते हैं। कितने होते हैं? आठ प्रकार। नेक्स्ट है, जिसे देखता हूं वही सवार्थी निकलता है, कौन सा कारक है? जिसे देखता हूं वही सवार्थी निकलता है, बताओ कौन सा कारक है यहां पर?
का के की रा रे री ना ने नी, जिसे देखता हूं यानी कि किसी के साथ वो रिश्ता बनाता है, संबंध बनाता है, वही स्वार्थी निकलता है, यानी संबंध कारक यहां पर काम में लिया जा रहा है। जब कहीं से भी अर्थ ना निकले तो हमेशा रिश्ता बना लिया करो। नेक्स्ट है, किस वाक्य में अपादान कारक है? पटवार भर्ती में आया हुआ क्वेश्चन है। अपादान, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से यानी अलग होने का अर्थ। बच्चे बस से विद्यालय जाते हैं, एक अप्रैल को परीक्षा होगी, गंगा हिमालय से निकलती है, तो यह रहा आपका अपादान कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपादान कारक के लिए सही क्रमांक है। बहू सास से जल लजाती है, बहू सास से सामान लेती है, सास बहू से काम कराती है, सास बहू से बात करती है। अपादान कारक के लिए सही कौन सा है वो आपको यहां पर पूछा गया है। पटवार 2011 में आया हुआ है। ये रहा, बहू सास से लज जाती है यानी कि लजेगी, साइड में चली जाएगी, अलग हो जाएगी। जिस वस्तु पर क्रिया के व्यापार का फल पड़ता है उसे सूचित करने वाला संज्ञा रूप को कौन सा कारक कहा जाता है? जिस वस्तु पर क्रिया के व्यापार का फल पड़ता है, क्रिया के व्यापार का फल पड़ता है, क्रिया के व्यापार यानी कि कर्म। पटवार भर्ती थर्ड ग्रेड भर्ती में आया हुआ क्वेश्चन है और कर्म कारक रही, ऑप्शन दो। क्वेश्चन नंबर बीस है, राजा सेवक को कंबल देता है। राजा सेवक को कंबल देता है, रेखांकित शब्द के लिए कारक का सही क्रम बताइए। पटवार में और तृतीय द्वितीय श्रेणी यानी वरिष्ठ अध्यापक 2012 में आया हुआ ये। कर्ता ने क्रम को सेवक को कंबल देता है के लिए, समझ गए, करण तो है नहीं, तो यहां पर कौन सा होगा? संप्रदान होगा। अगला क्वेश्चन, झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, कौन सा कारक है? झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, अब मैं से आपको अर्थ निकालना है। मैं से क्या निकलेगा? मैं पेपर अधिकरण कारक, कौन सा है? अधिकरण कारक। नेक्स्ट है, गरीबों के निमित्त धन इकट्ठा करो, गरीबों के निमित्त धन इकट्ठा करो। बहुत प्यारा क्वेश्चन आया है बाईस नंबर, बताओ जल्दी से। गरीबों के निमित्त, निमित्त देखिए, के निमित्त, के लिए, के वास्ते, हर जगह संप्रदान कारक होता है। क्या होता है? संप्रदान कारक। नेक्स्ट है, मां बच्चे को दूध पिला रही है, मैं कौन सा कारक है? मां बच्चे को दूध पिला रही है, को, और जब भी को मिले तो कर्म कारक होगा, बच्चे को कर्म कारक। अगला क्वेश्चन, इस क्रम में संप्रदान कारक है, देख लीजिए संप्रदान कारक कहां पर है।
हमने चिड़ियाघर में पक्षी देखे, गरीब के निमित्त वस्त्रदान करो, के लिए, के निमित्त, के वास्ते, ये रहा संप्रदान कारक। नेक्स्ट है, इस क्रम में कर्ता कारक नहीं है वो बताना है। पटवार में आया हुआ क्वेश्चन। सचिन क्रिकेट खेल रहा है, वर्तमान आ गया। बिजली चमक रही है, सुरेश ने सूरज को बुलाया, संजय व्यायाम कर रहा है, यहां पर करता बिजली चमक रही है, समझ गए। अगला क्वेश्चन, वीरू ने देश के हेतु बलिदान दे दिया में कौन सा कारक है? वीरू ने देश के हेतु बलिदान दे दिया, बताओ के हेतु, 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 के हेतु, के वास्ते, के लिए कौन सा होगा? संप्रदान। तो संप्रदान कारक यहां पे रहेगा दोस्त। क्वेश्चन नंबर 27 है, अपादान कारक के संबंध में कौन सा उदाहरण नहीं है? अपादान कारक के संबंध में कौन सा उदाहरण नहीं है? 27 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। देखिए, मैं जयपुर से चला आ रहा हूं, सूर्य पृथ्वी से दूर है, राजीव छत से कूद पड़ा, सब प्राणी आंखों से देखते हैं। अब यहां पर पूछा है संबंध अपादान कारक के संबंध में। अपादान, देखिए मैं जयपुर से अलग हो गया, पृथ्वी सूर्य से दूर हो गई, राजीव छत से अलग हो गया, सब प्राणी आंखों से देखते हैं, तो यहां पर अलग नहीं हो रहे, ये रहा अलग होने का भाव नहीं है, तो यहां पर अपादान कारक नहीं है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्रम सही नहीं है? 28 नंबर है। पहला है पेड़ से पत्ता गिरा। मेरे प्यारे साथियों यहां पर करण कारक नहीं होगा, यहां पर अपादान कारक होगा। कौन सा होगा? अपादान कारक। ओ लड़के धीरे चल संबोधन है, छत के ऊपर चले जाओ अधिकरण है, छत के ऊपर में पे पर, समझ गए। आसमान का रंग नीला है, संबंध है, का लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन, किस क्रम में करण कारक नहीं है? किस क्रम में करण कारक नहीं है? पहला, लड़का छत से गिर पड़ा, यहां पर अपादान है आपका, अलग हो रहा है ना छत से लड़का, तो अपादान कारक है, ऑप्शन एक सही रहेगा। नेक्स्ट, देवेंद्र मैदान में खेल रहा है, पंक्ति में कौन सा कारक है? आज के इस क्लास में 2011 से 2023 के बीच विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आए क्वेश्चन लिए मैंने। देवेंद्र मैदान में खेल रहा है, मैं पेपर किसकी पहचान है? अधिकरण की, तो अधिकरण कारक, ऑप्शन चार सही रहेगा। नेक्स्ट है, रेखांकित का कारक बताइए। मेंढक को पत्थर से मत मारो।
कर्ता ने कर्म को करण से, तो पत्थर से कर्म कारक, कर्ता ने कर्म सॉरी करण कारक, कर्ता ने कर्म को करण से करण कारक यहां पर रहेगा। क्वेश्चन बत्तीस, किस कर्म में संप्रदान कारक का सही प्रयोग हुआ है? संप्रदान कारक का सही प्रयोग कहां पर हुआ है? पहला, बच्चों के लिए मिठाई लाओ, ये रहा के लिए और ये रहा संप्रदान कारक। अगला क्वेश्चन, क्रिया का प्रभाव या फल जिस संज्ञा या सर्वनाम पर पड़ता है उसे कौन सा कारक कहते हैं? क्रिया का फल या प्रभाव जिस संज्ञा या सर्वनाम पर पड़ता है उसे क्या कहते हैं? उसे कर्म कहते हैं। तो ऑप्शन चार कर्म कारक, ऑप्शन चार सही रहेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह है। अपादान में हमेशा अलग होने का भाव होता है, तो मेरे प्यारे साथियों से अलग होने के अर्थ में, जैसे पेड़ से टहनी गिरी, तो टहनी पेड़ से अलग हुई तो पेड़ में आपका अपादान रहेगा। अगला क्वेश्चन, अमेरिका ने भारत को आर्थिक सहायता दी में कौन सा कारक है? अमेरिका ने भारत को आर्थिक सहायता दी, अमेरिका ने भारत को आर्थिक सहायता दी, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए को के वास्ते आर्थिक सहायता गरीबी निवारण के लिए, तो संप्रदान कारक होगा। समझ गए? जहां पर भी आज्ञा भाव दान दक्षिणा की बात आती है तो वहां पर संप्रदान कारक होता है। मैं सांप से डरता हूं, मैं सांप से डरता हूं, कौन सा कारक है? जहां पर किसी से डरे हम, डरना, और डरना मतलब अपादान, डरेंगे तो उस जगह को हम छोड़ेंगे तो अपादान कारक। नेक्स्ट, अपादान कारक का उदाहरण, सुरेश सुरेश ने से मोहन छोटा है, मैं आज से पढ़ाई करूंगा, गंगा हिमालय से निकलती है। यह ऐसा उदाहरण है जो बहुत सारी एग्जामों में बहुत बार पूछा भी गया है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, किस क्रमांक में कर्ता कारक नहीं है? पहला, मनोहर हंसता है, जयशंकर प्रसाद ने कामायनी लिखी, कमला खा रही है, अध्यापक ने छात्रों को पढ़ाया। मनोहर हंसता है, यहां पर मनोहर किसी का नाम नहीं है।
एक गुण के बारे में बात हो रही है, मनोहर हंसता है, यहां पर कर्ता कारक नहीं है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, लोटा छत से गिरा में कौन सा कारक है? लोटा छत से गिरा, इसमें कौन सा कारक काम कर रहा है? अलग हुआ, अलग होने के भाव में अपादान कारक, तो ऑप्शन दो है जो सही रहेगी। नेक्स्ट, को और के लिए किस कारक के चिन्ह? कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए को, तो ये रहा संप्रदान, ऑप्शन एक सही रहेगा। पीएसआई एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन, रमेश जयपुर से दिल्ली जा रहा है, इस वाक्य में कारक है, सेकंड ग्रेड में आया हुआ है हिंदी के अंदर। तो रमेश जयपुर से दिल्ली जा रहा है, तो रमेश कर्ता ने क्रम को करण से संप्रदान के लिए अपादान से जयपुर से अलग हो रहा है, तो कौन सा हो गया? अपादान कारक हो गया दोस्तों। नेक्स्ट है, पीयूष राम को पीट रहा है, इसमें रेखांकित शब्द कौन सा है वो देखो, तो पीयूष है, और पीयूष में कौन सा कारक है? पीयूष के अंदर कर्ता कारक है, पीयूष राम को पीट रहा है। अगला क्वेश्चन, पूजा को नौकरी नहीं करनी है, पूजा को नौकरी नहीं करनी है, इस वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा समास है? पूजा को कर्ता ने, कर्म को कर्म कारक, कौन सा है? कर्म कारक। नेक्स्ट, उत्तम पुरुष बहुवचन संबंध कारक है, बताओ। तुम्हारा, उसका, मेरा, हमारा, हमारा, उत्तम पुरुष बहुवचन और संबंध कारक। नेक्स्ट है, अनुपयुक्त प्रसंग का प्रयोग हुआ है। देखिए, उसकी काम करने की इच्छा नहीं है, अध्यक्ष को निवेदन करना चाहता हूं, आठ बजने में दस सेकंड है, नानक ने अपना सारा धन साधुओं में बांट दिया, अध्यक्ष को निवेदन करना चाहता हूं, गलत का नहीं, उपयुक्त अनुप्रयुक्त जो प्रसंग है उसका प्रयोग हो रहा है यहाँ पे, अनुप्रयुक्त, ऑप्शन दो। अब एक छोटी सी जानकारी फिर आगे बढ़ेंगे हम। देखिए, आप राजस्थान की किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा की तो तैयारी में लगे हुए हैं, और मेरे प्यारे साथियों अगर आप तैयारी में लगे हुए हैं और उनमें से कोई एक भर्ती इनमें से है जिनमें मैं अच्छी तरह बता दूं मेरे प्यारे साथियों, तैयारी हमें करनी है तो देखिए सेकंड ग्रेड जो आपके संस्कृत और सामान्य दोनों विभाग में, सामान्य विभाग, पीटीआई थर्ड ग्रेड।
लाइब्रेरियन सेकंड और थर्ड ग्रेड, इन तीनों भर्तियों के जीके पेपर, जीके यानी पेपर वन का कंप्लीट कोर्स है, और वो भी किसके माध्यम से, पीपीटी के माध्यम से आपको पढ़ाया जा रहा है। REET लाइव है, ये लाइव बैच है, ये भी क्या आपका पीपीटी माध्यम से नहीं है, बाकी लाइव है पूरा का पूरा। और सीटी है ना, सीटी और पशु परिचर, ये दो ऐसे कोर्स है जिनको मात्र आप साठ दिन में कंप्लीट कर सकते हैं और रिकॉर्डेड कोर्स है। समझ गए? अगर आप इनमें से तैयारी कर रहे हैं तो प्रथम सौ विद्यार्थियों के लिए प्रतिदिन ऑफर रहता है, प्रतिदिन प्रथम सौ विद्यार्थी होते हैं उनको नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये कोर्स मिलते हैं। आशा अनुरूप आप एक बार कोर्स पर जाकर चेक कर लीजिएगा, अगर नौ सौ निन्यानवे में, सात सौ निन्यानवे में ये कोर्स आ रहे हैं तो आज ही इनको ज्वाइन कर लेना। सभी मेरे प्यारे साथियों को धन्यवाद। मिलेंगे कल नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।